जिस दिन आप ये एहसास कर लोगे, अभी क्या है ना कि आपको कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है, अभी आपका गिल्ट जाएगा नहीं पूरी तरीके से। मैं थोड़ा सा आपका गिल्ट कम करने की कोशिश करता हूँ, आपको गिल्टी फील नहीं करना चाहिए वैसे तो। आपको ऐसा लग रहा है कि आप चीज़ों को कंट्रोल करते हो और आपके पास में हमेशा दो ऑप्शंस होते हैं कि मैं अपना काम कर सकता था, मैं अपना काम नहीं कर सकता था। मैंने अपना काम नहीं करना चूज किया और अब मैं फोन का यूज कर रहा हूं और इसकी वजह से अब मैंने ये चूज किया था, मैंने ये किया था, इसलिए अब मुझे पछताना चाहिए फ्यूचर में जाके, क्योंकि मैं ऐसा इंसान हूं, मैं अच्छा इंसान नहीं हूं। ये आपके अंदर ख्याल आएगा और इससे आपका पूरा का पूरा गिल्ट आएगा। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि लाइफ जो है वो एक रैंडम इवेंट है। लाइफ में अननोइंगनेस है, आपको नहीं पता कि क्या होने वाला है। इसको जरा इस तरीके से समझो कि आज के आपके एक्शंस को देखो, आपके अंदर एक भी थॉट आता है, जैसे कि मान लो कि मैं आपको ये दिखाता हूं, आपके अंदर इसके, इसको देखने के बाद एक भी जो थॉट आया है, सोचो कोई भी थॉट आया हो, उस थॉट को इमेजिन करो, जरा सोचो, उसकी जड़ तक पहुंचने की कोशिश करो। आपके अंदर ये थॉट सिर्फ इसलिए ही आ पाया है क्योंकि आपकी एक हिस्ट्री रही है। इस मोमेंट पर आपके अंदर उस थॉट के अलावा कोई दूसरा थॉट नहीं आ सकता था। आ सकता था क्या? मोमेंट्रीली देखो, कोई थॉट आया इसी मोमेंट पर, क्या कोई दूसरा थॉट आ सकता था? नहीं आ सकता था। उसको समझने की कोशिश करो, क्लिक करेगा आप। तो जब हमारे अंदर कोई दूसरा थॉट नहीं आ सकता था, इसका मतलब यह है कि हमारे thoughts are the chain reaction of something, chain reaction में चल रहे हैं। जब ये देखा तो इसके कलर से एसोसिएटेड या फिर इससे चीजें रिलेटेड जो हमारे माइंड में पहले पड़ी हुई हैं उनको एनालाइज करके अब डिसाइड होगा कि हमारा अगला थॉट क्या होगा, और वही थॉट आ सकता था। अब अगर वही थॉट आ सकता था तो हर अगला थॉट वही आ सकता था जो कि आना था। तो आपके पास्ट में आप जाओ और सोचो कि पास्ट में जो कुछ भी आपने किया है जिसमें आपको ऐसा लग रहा था कि मैं ये भी सोच सकता था, ये भी सोच सकता था, और सोचने के बाद में ये कर सकता था, आप कुछ दूसरा सोच ही नहीं सकते थे, आप यही सोच सकते थे, और तो आपके पास में विकल्प नहीं था। ये बहुत ही अजीब सिचुएशन थी। तो इसलिए गिल्टी फील मत करो उन सारी चीजों में, जो होना था वो हुआ है। Don't feel guilty about this. Guilt जा रही है, जाने दो। अब आपको डर लगेगा, देखो अब आपके अंदर नेक्स्ट थॉट क्या आएगा मैं बता देता हूं आपको। जैसा आप लोगों के अंदर डेटा पहले से प्रेजेंट है, वो डेटा कहीं कहीं मुझे पता है, इसलिए मैं बता सकता हूं नेक्स्ट थॉट ये आएगा कि गिल्ट फील अगर नहीं करूंगा पुराने के बारे में, तो अब नया जो मैं काम करना चाहता हूं उसके अंदर, उसके लिए मेरे, मेरे अंदर डर कहां से आएगा, उसके अंदर इसी गिल्ट की वजह से तो मैं आगे काम कर रहा हूं, अब वो डर कहां से आएगा? आ रहा है ये वाला थॉट आपके अंदर? Please tell me in the chat box.
आ रहा है ये वाला थॉट? अच्छा, पहली बार लाइफ में कोई चीज ऊपर से गई है, कोई बात नहीं, हर चीज टाइम के साथ में समझ में आती है। तो उसका भी एक आंसर है। उसका आंसर है कि आपके अंदर वो थॉट इसलिए आ रहा है कि अब गिल्ट नहीं रहेगा तो मैं काम कैसे करूंगा, क्योंकि आज तक आपने सिर्फ गिल्ट का ही यूज करके अपना काम किया है और वो काम आपने शायद वो भी ज्यादा दिनों तक नहीं टिका है। तो आपके अंदर डेटा यही एग्जिस्ट करता है कि गिल्ट से काम किया जा सकता है, दूसरा डेटा है ही नहीं। तो आंसर टू दिस इज, जब आप इस जर्नी में आगे बढ़ते हो, जब मैं आपसे बातें करता हूं, तो आपके अंदर और भी बहुत सारे तरीके आ जाएंगे जिसकी वजह से आप उस काम को कर सकते हो बिना गिल्ट को यूज किए। फॉर एग्जाम्पल, मान लो कि मैं ऑफिस में जा रहा हूं, मैं ऑफिस में काम क्यों कर रहा हूं? मेरे पास ऑप्शन है कि मैं ऑफिस में काम ना करूं, मेरे साइड वाला इंस्पेक्टर ऑफिस में काम चूज कर रहा है कि उसे नहीं करना है, लेकिन मैं क्यों कर रहा हूं? क्योंकि मेरे अंदर कोई गिल्ट नहीं है, मेरे अंदर कोई मजबूरी नहीं है, मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि वो काम करता हूं तो मुझे अच्छा लगता है, काम करता हूं तो मेरा टाइम पास बढ़िया हो जाता है, काम करता हूं तो मेरा मूड खुश रहता है, काम करता हूं तो फिर शाम अच्छी गुजरती है। तो अगर वही मैकेनिज्म आपके अंदर बन जाए कि आप पढ़ाई करो तो आपको अच्छा लगे, आप पढ़ाई ना करो तो आपको अजीब लगे, अभी भी लगता ही है पढ़ाई ना करो तो अजीब तो लगता ही है, लेकिन एक नई मैकेनिज्म आपके अंदर अगर डेवलप हो जाए, नया डेटा आपके अंदर आ जाए, तो ये जो गिल्ट वाला पॉइंट आपके अंदर आ रहा है ये आना बंद हो जाएगा, जो कि मेरे दिमाग में नहीं आता है। So it goes like this. आपके अंदर ये थॉट इसलिए आ रहा है क्योंकि ये चीजें आपके अंदर मौजूद नहीं है, डेवलप नहीं हो पाई या फिर अधूरी डेवलप हुई है। तो कोई रास्ता नहीं है, इसलिए आपको घबराहट होती होगी कि अब क्या होगा, गिल्ट नहीं फील करेंगे तो फिर क्या होगा जिंदगी में। और इसलिए इसी रीजन की वजह से आप पास्ट के सारे गिल्ट में जीते रहते हो, जीते रहते हो, जीते रहते हो। So the solution to everything is ये नई चीजें डेवलप करने की कोशिश करो कि मैं काम कर रहा हूं, बस काम करने के लिए कर रहा हूं। ये चीज डेवलप करने की कोशिश। मान लो कि महेंद्र सिंह धोनी ने बोला है कि कंट्रोलेबल पे काम करो और अनकंट्रोलेबल को भूल जाओ, तो इसको डेवलप करने की कोशिश करो अपने अंदर। जब ये डेवलप हो जाएगी तो गिल्ट वाला पॉइंट ही हट जाएगा, और अगर गिल्ट वाला पॉइंट हट गया तो पास्ट के जितने भी गिल्ट थे वो सारे हट जाएंगे, क्योंकि वो डर हट जाएगा कि गिल्ट हटा तो motivation गायब हो जाएगा, काम कैसे करूंगा। गिल्ट वाला पॉइंट खत्म ही हो जाएगा आपकी जिंदगी से। फिर आपको पास्ट के लिए भी कभी सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी गिल्ट के बारे में।